गाइस ये Ramlal College आनंद का एक नोटिस आया है part time foreign language Chinese and Japanese course के लिए, ठीक है। पार्ट टाइम मैं पूरी डिटेल बता देता हूँ आपको, ठीक है। इसमें लास्ट डेट जो है अप्लाई करने की वो है सोलह जुलाई, ओ सॉरी सोलह अगस्त, लास्ट डेट है आपकी सोलह अगस्त, ठीक है। आप यहाँ पे मेंशन है, मेंशन हुई हुई है डेट, ठीक है, ये देख सकते हो। बाकी मैं एक बार कुछ इंस्ट्रक्शन बता देता हूँ, ठीक है, और फिर इसके बाद मैं फॉर्म आपको फिल करना बता दूँगा कि आपको कैसे फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है। तो मैं आप देख लो, सबसे पहले यहाँ पर आना, यहाँ पर आओगे देखो एप्लीकेशंस are invented the for, देखो यहाँ पे जो है एडमिशन खाली सर्टिफिकेट के लिए चालू है और डिप्लोमा कोर्सेज वो भी चाइनीज़ एंड Japanese language, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया क्लियरली दो लैंग्वेज के लिए ओपन है, ठीक है। Part time foreign language certificate और diploma Chinese and Japanese language के लिए ओपन है, ठीक है। यहाँ पे जो लिखा हुआ है पहला इंस्ट्रक्शन ये है कि टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी है वो चालीस हैं और जो ड्यूरेशन है वो कोर्स का वो है नाइन्थ मंथ, ठीक है। नौ महीने का एक कोर्स है, ठीक है, एक साल का नहीं है बल्कि नौ महीने का कोर्स होता है, ठीक है। और दूसरी यहाँ पे जो लिखा हुआ है द क्लास, देखो the class will be held held on Saturday and Sunday, ठीक है। जो क्लासेज होंगी वो सैटरडे और संडे भी दस ए एम से लेके एक पी एम तक, ठीक है, यानी सुबह दस बजे चालू होगी एक बजे तक दोपहर में, यानी तीन घंटे आपकी क्लास होगी, ठीक है। और वो भी सर्टिफिकेट कोर्स के लिए, अगर आप सर्टिफिकेट कर रहे हो जैपनीज़ या चाइनीज़ लैंग्वेज में। अगर आप डिप्लोमा करना चाह रहे हो तो फिर आपकी क्लास जो है वो दो से पाँच यानी तीन घंटा, ठीक है। तो सैटरडे संडे क्लास होगी, बहुत अच्छी चीज़ है Ramlal Anand College के, जो मुझे अच्छा लगा कि जो बच्चे मतलब रेगुलर अप्लाई करते हैं उनकी फ्राइडे तक क्लासेज होती है रेगुलर वालों की, ठीक है, मंडे टू फ्राइडे। और जिन्हें करना है तो वो सैटरडे संडे आराम से मैनेज कर सकते हैं टाइम, ठीक है। तो मेरे ख्याल से टाइम तो बहुत अच्छा है, Ramlal Anand College ने टाइम बहुत अच्छा दिया है। बाकी यहाँ पे admission will be based on merit, ठीक है। मेरिट होगा, मेरिट कैसे निकलेगी, ट्वेल्थ बेस पे निकलेगी, ठीक है, जो आपके ट्वेल्थ के मार्क्स होते हैं, ठीक है। To be decide the best aggregate marks इसको देखो क्लास ट्वेल्थ में बोला है, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स बोल दिया। और लेकिन इसमें ये बोला है कि इंग्लिश इज़ कंपलसरी, ठीक है, subject English is a compulsory subject. अगर आप इंग्लिश नहीं जोड़ोगे तो फिर आपका ना, मान लो आपने हिंदी में ज़्यादा नंबर अचीव किए तो हिंदी आप ऐड कर रहे हो तो फिर आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो इंग्लिश तो आपको कंपलसरी है जोड़ना, बेस्ट फोर जुड़ेगी, ठीक है, subject subject to ability of seats, ठीक है। बाकी मैं नीचे आया तो यहाँ पे Eligibilty लिखा है फॉर सर्टिफिकेट कोर्स के लिए, देखो ट्वेल्थ फ्रॉम सीबीएसई और इक्विवेलेंट बोर्ड, इक्विवेलेंट बोर्ड्स, ठीक है। यानी आप जो सीबीएसई की तरह हो, चाहे वो यूपी बोर्ड हो, हरियाणा बोर्ड हो, कोई सा भी बोर्ड हो आपका, ठीक है, एक रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड होना चाहिए, ठीक है। तो सीबीएसई बोर्ड हो या कोई सा भी बोर्ड हो, आप अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे लिखा हुआ है फॉर डिप्लोमा कोर्सेज के लिए successfully completion of certificate course from DU और equivalent course in the respective language entrance exam for non diploma applicant, ठीक है। अब एडमिशन फॉर ईच कोर्स, देखो एडमिशन की जो फीस है वो सत्रह हज़ार रुपये है वन टाइम, ठीक है, आपको एक ही टाइम पेमेंट करनी पड़ेगी, प्लस रुपये पाँच सौ दस DU annual examination fee, ठीक है।
तो यहाँ पे वन टाइम फीस है सत्रह हज़ार रुपये। और can apply certificate course in both languages, ठीक है, कोई से भी कोर्स मतलब दोनों लैंग्वेज के लिए अप्लाई कर सकता है। Admission will be allowed only in one course, ठीक है, एक ही कोर्स में अप्लाई होगा और लेकिन आप दोनों लैंग्वेज के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। बट आपका एडमिशन जब मतलब मेरिट में अगर आपका नाम आ जाएगा, अगर इन स्पेनिश और सॉरी चाइनीज़ लैंग्वेज में आता है तो चाइनीज़ में करना और जैपनीज़ में आता है तो जैपनीज़ में कर सकते हो, लेकिन आपको एक ही लैंग्वेज चूज़ करनी पड़ेगी, ठीक है। लास्ट डेट जो है वो 16 अगस्त है, ठीक है। लिंक आपको यहाँ पे दे दिया है, इस पे लिंक पे क्लिक कर लेना, अभी मैं बता देता हूँ। एप्लीकेशन फ़ी जो है वो सौ रुपये, यानी अप्लाई आप जब अभी करोगे तो सौ रुपये लगेगी, ठीक है। सौ रुपये ये नॉन रिफंडेबल फ़ीस होती है, यानी वापस फ़ीस नहीं होगी, टू बी पेड ऑनलाइन, ठीक है। Details in Google form link about, ठीक है, अभी मैं बता देता हूँ कैसे है। और eligible candidate for admission will be informed by the college also via email या फ़ोन, ठीक है। तो जब आपका एडमिशन होगा तो आपको कॉलेज जो है, यानी Ramlal Anand College, अगर मान लो आपका मेरिट में नाम आता है तो या तो ईमेल आ जाएगा या आपको फ़ोन आ जाएगा, ठीक है। क्लास टू बिगिन, और वैसे नहीं आता है ना तो आप कॉलेज की वेबसाइट भी चेक कर लेना कि मतलब आई कट ऑफ या नहीं, ठीक है। Class to begin in August और सितंबर, यानी अगस्त या सितंबर में आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी 2022, टेंटेटिव है ये, ठीक है। To be decide as per DU academic calendar, अभी डी यू का जब एकेडमिक कैलेंडर आएगा तो फिर डिसाइड हो जाएगा कब होगी क्लासेस, लेकिन मैक्सिमम चांस अभी अगस्त और सितंबर इन्होंने बता दिया है, ठीक है। सितंबर से कराई जा सकती है क्लासेस, ठीक। बाकी गाइज आप देख सकते हो जो क्लासेज हैं यहाँ पे देखो, classes will be held in the college, यानी आपकी जो क्लासेज हैं वो कॉलेज के अंदर होगी, ठीक है। सिलेबस प्री जो जो सिलेबस है यहाँ पे department of East Asian study university of syllabus, ठीक है, यहाँ पे उस हिसाब से आपका पेपर होगा और इसी हिसाब से सिलेबस भी है, ठीक है। और आ स्टूडेंट will deemed have, देखो आपको फिफ्टी परसेंट नंबर चाहिए सर्टिफिकेट कोर्स या जो भी आप कर रहे हो, ठीक है, यानी करना चाह रहे हो जिस कोर्स के, और पिछहत्तर परसेंट आपकी अटेंडेंस होनी चाहिए, ठीक है, जब भी आप पेपर में बैठ पाओगे, तो ये ये चीज़ याद रखना। और बाकी यहाँ पे the college will strictly follow uni Delhi University academic calendar, ठीक है, Delhi University का एकेडमिक कैलेंडर फॉलो करता है, ठीक है। और रिटन ओरल वाइवा तीन एग्ज़ाम होंगे आपके, ठीक है, तीन एग्ज़ाम होते हैं यहाँ पे, रिटन भी होगा एक ओरल होता है, ठीक है। Will be schedule and evaluated by the university department, ठीक है। स्टूडेंट वो pursue at the part time language course as well as others for from university of Delhi, मतलब कहीं से भी कोर्स कर रहे हो कोई अदर कोर्स, तो यहाँ पे डेट एक्स, यहाँ पे लिखा है देखो adjustment of dates for the examination, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है does not take any responsibility, ठीक है। तो यहाँ पे मान लो आपका पेपर या आपकी जो क्लासेज हैं या जैसे भी मान लो आपकी सैटरडे को क्लासेज हैं और सैटरडे को आपका आपका रेगुलर या जो भी आप दूसरा कोर्स कर रहे हो उसकी भी क्लासेस उसी टाइम पे और सैटरडे को है, तो यहाँ पे डेट एडजस्टमेंट नहीं होगी, चाहे आपका एग्जामिनेशन टाइम पे भी, ठीक है। मान लो आपका एग्जामिने एग्ज़ाम जो है रेगुलर एग्ज़ाम वो मई में है और इसका जो एग्ज़ाम है सर्टिफिकेट कोर्स का एग्ज़ाम आपका भी मई में होगा, तो यहाँ पे डेट एडजस्टमेंट नहीं होगी, ये यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली यानी Ramlal Anand College ने क्लियरली बता दिया। हालांकि डेट ऐसा नहीं होता कि 20 तारीख को आपका पेपर है तो 20 ही तारीख को आपका सर्टिफिकेट कोर्स का भी पेपर होगा और रेगुलर का भी, अगर आप ड्यू से हो, ठीक है। ऐसा नहीं होता, थोड़ा आगे पीछे होता है लेकिन ज़्यादा आगे पीछे नहीं होता, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ पे लिख रखा है डायरेक्टली, ठीक है। If the class strength in any courses in the, ठीक है। बाकी आप यहाँ पे मान लो अगर यहाँ पे क्लास यानी 40 बच्चों का एडमिशन नहीं होता है, ठीक है, 40 से कम बच्चों का एडमिशन होता है, तो यहाँ पे क्या है, कोर्स को हटा दिया जाएगा, यानी कोर्स नहीं चालू किया जाएगा, ठीक है, और फीस आपको रिफ़ंड कर दी जाएगी। लेकिन no fees will be refunded after the commencement of the class, यानी आपकी क्लास जब चालू हो जाएगी तो फिर फीस वापस नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पे 40 बच्चे वैसे हो जाता है, 40 बच्चे एडमिशन ले लेते हैं, ठीक है, एक मतलब बता रखा है इतना। If eligible candidate fail submit course within the, देखो अब मान लो किसी बच्चे को एडमिशन लेना है फ्रेंच ओ सॉरी चाइनीज़ लैंग्वेज में या जैपनीज़ में, उसका मेरिट में नाम आ चुका है लेकिन वो फीस सबमिट नहीं कर पाया है, तो इसका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। बाकी यहाँ पे student is required to have at least 75% attendance failing which he will not be allowed take the annual examination, ठीक है। तो आपकी 75% अटेंडेंस होनी चाहिए जब भी आप सर्टिफिकेट के एनुअल एग्जाम जब देते हो, अटेंडेंस होगी जब भी आप बैठोगे पेपर में, वरना आपको नहीं। कहीं आप सोचे मैंने एडमिशन ले लिया और मैं क्लासेस भी नहीं ले रहा, तो यहाँ पे 75% अटेंडेंस नहीं होगी आपकी, तो बैठा नहीं जाएंगे, ठीक है, आप पेपर में नहीं बैठ सकते। Any change timing schedule of the class will be inform to the student, ठीक है। अगर क्लास की टाइमिंग वगैरह या कुछ चेंज होता है तो स्टूडेंट को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट में आपको क्या चाहिए, at the time of admission twelfth की मार्कशीट चाहिए, एक आपका फोटोग्राफ चाहिए, एक आधार आपका आधार कार्ड चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट अगर है तो, अगर आप मतलब अनरिजर्व कैटेगरी से हो तो आपका कुछ नहीं चाहिए, लेकिन अगर आप रिजर्व्ड कैटेगरी से हो तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, जो भी है, ठीक है। मार्क्स ऑफ सर्टिफिकेट कोर्स चाहिए आपका, ठीक है। अगर आप डिप्लोमा के लिए अप्लाई कर रहे हो तो सर्टिफिकेट कोर्स की आपकी मार्कशीट चाहिए, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है। और admission and registration fee will be accepted through online payment, ठीक है। अब यहाँ पे सब हो गया है। अब मैं बता दूँ आपको कैसे अप्लाई करना है। ये गूगल फॉर्म है, गूगल फॉर्म पे आप क्लिक करोगे, ठीक है। अब ये देखो गूगल फॉर्म ओपन हो चुका है मेरा। यहाँ पे लिखा है सर्टिफिकेट डिप्लोमा कोर्स चाइनीज़ और Japanese language, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है, देखो ईमेल अपनी भरनी है। यहाँ पे एप्लीकेंट का नाम, यानी जो क्लास ट्वेल्थ में आपका नाम है, एप्लीकेंट का ईमेल, आप अपना ईमेल देना ताकि कॉलेज आपसे कांटेक्ट कर सके। और पेरेंट्स का नाम जो भी क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट पे था। अब मान लो चूज़ लैंग्वेज यहाँ पे है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं बता दूँ, दोनों लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको चाइनीज़ करनी है तो चाइनीज़ पे क्लिक करना, जैपनीज़ करनी है तो जैपनीज़ पे, लेकिन आप दोनों सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है, ठीक है। तो दोनों आप सेलेक्ट कर सकते हो, लेकिन जब आपका कट ऑफ में नाम आएगा तो किसी एक ही लैंग्वेज में आप एडमिशन ले पाओगे, ठीक है। और बाकी मैं बता देता हूँ यहाँ पे आप किस कोर्स के लिए अप्लाई करना चाह रहे हो, डिप्लोमा के लिए तो डिप्लोमा में, सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो सर्टिफिकेट पे क्लिक कर देना, ठीक है। और बाकी मैं मोबाइल नंबर यहाँ पे ताकि आपसे कांटेक्ट किया जा सके, आपको जो भी मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे फिल करना। क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट, ओ सॉरी क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स फिल कर देना यहाँ पे आप। और अगर आपकी जो भी कैटेगरी है तो कैटेगरी फिल कर देना, अनरिजर्व्ड हो अनरिजर्व्ड करना, S C S T O B C जो भी हो, ठीक है। मैं अनरिजर्व्ड हूँ अनरिजर्व्ड क्लिक कर दिया। एप्लीकेंट की जो फ़ीस है वो सौ रुपये है, आपको यहाँ पे पेमेंट करनी है, देखो, ठीक है। ये रहा नेम ऑफ दी पार्टिसिपेशन, क्या नाम है, ठीक है। यहाँ पे आपको पेमेंट करनी है यानी Ramlal Anand College की वेबसाइट पे। मैं वापस आ जाता हूँ यहाँ पे। और applicant name, R L A college, designation, student और एनी अदर, ठीक है। और बाकी शॉर्ट टर्म कोर्स आप क्लिक करना, यहाँ पे लिख रखा है यहाँ पे सब, ठीक है। और बाकी अपलोड आपको क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट यहाँ पे अपलोड कर देना एड फाइल करके। Category certificate S C S T O B C P W D और ई डब्ल्यू एस। अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से हो या जनरल हो तो आपको यहाँ पे फिल कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको कुछ नहीं लगाना, ठीक है। डिप्लोमा एप्लीकेंट मार्कशीट, देखो अगर आप डिप्लोमा के लिए अप्लाई करना चाह रहे हो तो यहाँ पे लिखा हुआ मार्कशीट और एडमिट कार्ड, ठीक है। मार्कशीट अप्लाई कर सकते हो या admit card, certificate course exam, ठीक है, अगर है, ठीक है। तो बाकी मैं बता देता हूँ, यहाँ पे अंडरटेकिंग आपको देनी पड़ेगी एक, I have read the course bulletin on the R L A college website and agree to, ठीक है, रूल्स एंड रेगुलेशन, ठीक है। तो यहाँ पे आप एग्री कर देना, ठीक है, और बाकी यहाँ पे आप सबमिट कर देना आपका।